Hello students, welcome to MOS classes. इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास मैथ NCERT की जो नई बुक है उसके चैप्टर नंबर 11 की Exercise 11.1 के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन में हमसे कहा गया है diameter of the base of a cone is 10.5 centimetre and its slant height is 10 centimetre. तो यहाँ पर ये कोन हमें दिया गया है और इसका ये जो सर्कुलर बेस है इसका डायमीटर हमें कितना दिया गया है 10.5 सेंटीमीटर। तो ये जो डायमीटर है ये है 10.5 सेंटीमीटर और इसकी स्लैंट हाइट कितनी है 10 सेंटीमीटर। ये होती है स्लैंट हाइट जिसको हम एल से डिनोट करते हैं। स्लैंट हाइट कितनी दे रखी है 10 सेंटीमीटर और हमें इस कोन का कर्व्ड सरफेस एरिया फाइंड करना है। तो जब हम कर्व सरफेस एरिया कहते हैं तो हम ये इस साइड के ये ये एरिया फाइंड करेंगे। ये जो सर्कुलर बेस है इसका एरिया हम फाइंड नहीं करेंगे। अगर हम इस साइड का यानी कि इस साइड में जितना भी एरिया है अगर हम इसको भी कवर कर लेते हैं और सर्कुलर बेस का भी एरिया कवर कर लेते हैं तो ये टी एस यानी टोटल सरफेस एरिया कहलाता है। लेकिन हमें तो कर्व सरफेस एरिया निकालना है तो हम सिर्फ ये साइड का एरिया हम फाइंड करेंगे, सर्कुलर बेस का एरिया हमें फाइंड नहीं करना है। तो इस चैप्टर की बेसिक वीडियो में हमने आपको सभी फॉर्मूलाज बताए थे कि किस तरह से हम कर्व सरफेस एरिया या टोटल सरफेस एरिया फाइंड करते हैं कोन का। तो यहाँ पर हम curve surface area of cone का फॉर्मूला यूज करके इसका कर्व सरफेस एरिया फाइंड करेंगे। तो यहाँ इसके सॉल्यूशन में हम लिखेंगे डी यानी diameter is equal to 10.5 centimetre. अब जो रेडियस होता है वो डायमीटर का हाफ होता है। अगर ये पूरा डायमीटर है तो ये इतना रेडियस होगा, तो रेडियस डायमीटर का हाफ होता है। तो r is equal to diameter की जगह 10.5 अपॉन में 2। अब यहाँ ऊपर से अगर हम डेसिमल हटा देते हैं तो ये बन जाता है 105। और राइट से चेक कीजिए एक डिजिट के बाद डेसिमल है, तो अगर यहाँ से आप डेसिमल हटाते हैं तो नीचे एक जीरो आ जाएगी क्योंकि राइट से एक डिजिट के बाद डेसिमल है। डेसिमल हटाने पर ऊपर आएगा 105 और नीचे जो ये 2 था इसके साथ एक जीरो आ जाएगी। अब देखिए 105 अपॉन 20 को सॉल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों नंबर्स 5 के टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 5 से काटेंगे। देखिए 5 4 जा 20 और यहाँ पर देखिए 5 2 जा 10, ये बचा 5, 5 1 जा 5, तो हमें क्या मिला 21 अपॉन 4। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 21 अपॉन 4 सेंटीमीटर। तो ये जो रेडियस है वो रेडियस हमें मिल गई है 21 अपॉन 4 सेंटीमीटर और स्लैंट हाइट यानी कि एल कितना है 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे L is equal to 10 centimetre.
अब जो कर्व Surface Area है उसको हमने शॉर्ट में लिख दिया है सी एस ए। आप चाहे तो पूरा कर्व Surface Area भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा C S A of cone is equal to pi R L. हमने आपको इस चैप्टर की बेसिक वीडियो में ये सभी फॉर्मूलाज बताए थे और ये बताया था कि कोन का अगर कर्व Surface Area निकालना हो तो उसका फॉर्मूला होता है पाई आर एल, यानी कि pi multiply by R multiply by L. तो पाई की जगह हम वैल्यू रखेंगे 22/7। देखिए अगर कभी किसी क्वेश्चन में कहा गया है कि पाई की वैल्यू 3.14 रखनी है तब तो 3.14 यूज करेंगे, लेकिन अगर कोई वैल्यू नहीं दी गई है पाई की तो हम इसको 22/7 ही यूज करेंगे। मल्टीप्लाई का साइन, are यानी रेडियस कितनी है 21/4, तो रेडियस की जगह 21/4 मल्टीप्लाई का साइन, एल यानी स्लैंट हाइट 10 है तो यहां पर आएगा 10। अब देखिए स्टूडेंट्स 21 और 7 को आपस में सॉल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों नंबर 7 के टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 7 से काटेंगे। देखिए 7 वन जा 7 और यहाँ पर देखिए 7 थ्री जा 21। अब देखिए 22 और 4 इनको भी सॉल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों नंबर्स 2 की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 2 से काटेंगे। देखिए 2 2 जा 4 और यहाँ पर देखिए 2 1 जा 2 और ये 2 बचा 2 1 जा 2, तो यहाँ क्या मिल गया 11, यहाँ क्या बचा 3। अब देखिए 10 और 2 को भी सॉल्व किया जा सकता है क्योंकि दोनों नंबर्स 2 की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 2 से काटेंगे। देखिए 2 1 जा 2 और यहाँ देखिए 2 5 जा 10। अब अपॉन में तो कुछ नहीं बचा, 1 इंटू 1 तो 1 ही होता है, तो अपॉन में 1 लिखने की जरूरत नहीं है। ऊपर देखिए 11 इंटू 3 इंटू 5, तो यहाँ हम लिखेंगे 11 इंटू 3 इंटू 5। इन तीनों नंबर्स को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 165। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 165 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो कोन हमें दिया गया था इसका जो कर्व Surface Area है वो हमें कितना मिल गया है 165 centimetre square. Question number 2 में हमसे कहा गया है find the total surface area of a cone if its slant height is 21 metre and diameter of its base is 24 metre. तो यहां पर हमें ये कोन दिया गया है और हमसे ये कहा गया है कि इसकी जो स्लैंट हाइट है ये कितनी है 21 मीटर और इसका जो डायमीटर है, ये सर्कुलर बेस है, इसका डायमीटर कितना दिया गया है 24 मीटर और हमें इस कोन का टोटल Surface Area फाइंड करना है। जो फर्स्ट क्वेश्चन हमने किया था अभी उसमें हमें कर्व Surface Area फाइंड करना था, यानी सिर्फ ये साइड्स का एरिया, लेकिन इस बार टोटल Surface Area है तो इसमें ये साइड्स का एरिया भी आ जाएगा और ये जो सर्कुलर बेस है इसका एरिया भी आ जाएगा। इसे हम कहते हैं टोटल Surface Area.
तो इसके सॉल्यूशन में यहाँ पर हम लिखेंगे डी यानी diameter is equal to 24 metre और जो रेडियस होती है वो डायमीटर की हाफ होती है। तो डायमीटर 24 है तो उसका हाफ करेंगे, 24 को 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 वन जा टू, टू टू जा फोर, क्या मिला 12 मीटर। यानी इसकी जो रेडियस आ गई है वो है 12 मीटर। और एल यानी कि ये जो स्लैंट हाइट है ये क्वेश्चन में हमें दी गई है 21 मीटर, तो यहाँ एल हम लिखेंगे 21 मीटर। अब जो टोटल Surface Area का फॉर्मूला होता है कोन का वो यहाँ पर हम लिखेंगे टी एस ए यानी कि total surface area of cone is equal to pi r bracket में एल प्लस आर। तो ये पाई आर का मतलब है पाई मल्टीप्लाई बाय are, फिर यहाँ फिर ये मल्टीप्लाई का साइन होगा और ब्रैकेट में एल प्लस आर आएगा। पाई की जगह यहाँ पर हम लिखेंगे twenty two upon seven multiply by R यानी रेडियस जो है 12, तो यहाँ पर आएगा 12 ब्रैकेट में एल प्लस आर, एल यानी slant, slant height 21 plus R यानी कि रेडियस 12, ठीक है। अब आगे देखिए 22 अपॉन सेवन यहाँ पर as it is, multiply 12 यहाँ पर एज इट इज, फिर मल्टीप्लाई का साइन और इन दोनों को ऐड कीजिए, 21 और 12 को ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा 33। तो यहाँ पर हमें मिल गया 22 upon seven into twelve into thirty three. अब आप 22, 12 और 33 को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको मिलता है 8712, अपॉन में 7 अपॉन में 7 आ जाएगा। और जब आप 8712 को डिवाइड करेंगे 7 से तो आपको मिलेगा 1244.57 मीटर स्क्वायर। तो ये जो कोन हमें दिया गया था इसका जो टोटल Surface Area यानी कि इस तरीके से साइड्स का एरिया और नीचे सर्कुलर बेस का एरिया, ये टोटल Surface Area जो हमें मिल गया स्टूडेंट्स वो है 1244.57 मीटर स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 3 में हमसे कहा गया है curve surface area of a cone is 308 centimetre square and its slant height is 14 centimetre. यानी कि हमें ये कोन दिया गया है और इस कोन का जो कर्व Surface Area है यानी चारों साइड का एरिया ऐसे, ये हमें दिया गया है 308 सेंटीमीटर स्क्वायर और इसकी जो स्लैंट हाइट हमें दी गई है वो हमें दी गई है 14 सेंटीमीटर। और उसके बाद हमसे कहा गया है फाइंड, और फर्स्ट पार्ट है रेडियस ऑफ द बेस, यानी एक तो हमें ये जो सर्कुलर बेस है इसका, इसकी रेडियस फाइंड करनी है and second part total surface area of the cone, और इस कोन का टोटल Surface Area भी फाइंड करना है। टोटल Surface Area मतलब ये चारों साइड का एरिया प्लस ये सर्कुलर बेस का एरिया, इसे हम कहते हैं टोटल Surface Area. तो एक तो हमें रेडियस फाइंड करनी है और एक टोटल Surface Area फाइंड करना है।
तो इसके सॉल्यूशन में जो जो दिया गया है, जो गिवन है, वो पहले लिख लेते हैं। एल यानी slant height is equal to 14 centimetre और कर्व Surface एरिया यानी कि सी एस ए ये हमें दिया गया 308 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, पहले फ़र्स्ट पार्ट को सोल्व करते हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे C S A of cone is equal to 308 centimetre square. आप चाहे तो यहाँ पूरा curve surface area of cone भी लिख सकते हैं। अब C S A of cone का फॉर्मूला क्या होता है? पाई आर एल। तो इसकी जगह हम इसका फॉर्मूला लिख देंगे पाई आर एल, जिसका मतलब होता है pi into R into L is equal to 308 यहाँ पर एज it is आ जाएगा। देखिए फ़र्स्ट पार्ट में हमें रेडियस फाइंड करनी है, तो यहाँ से हम ये रेडियस निकालेंगे। अब पाई की जगह हम लिखेंगे twenty two upon seven into ये आर यहाँ पर आएगा इंटू एल यानी स्लैंट हाइट कितनी है 14, तो 14 यहाँ पर is equal to 308 अपनी जगह पे रहेगा। अब देखिए स्टूडेंट्स 14 और 7 को आपस में सॉल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों नंबर 7 की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 7 से काटेंगे। देखिए 7 वन जा 7 और यहाँ देखिए 7 टू जा 14। अब देखिए 20, 22 मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे तो आपको मिलेगा 44। तो यहाँ लिखेंगे 44 into R as it is is equal to 308 यहाँ पर रहेगा। अब हमें तो आर यानी रेडियस फाइंड करनी है, आर को यहीं पर रखिए इज इक्वल टू का साइन 308 अपनी जगह पे, 44 यहाँ पर आर के साथ मल्टीप्लाई में है, तो जब इसको इस साइड में लेकर आएँगे तो यहाँ पर आकर ये डिवाइड में आ जाएगा। अब देखिए स्टूडेंट्स 308 अपॉन 44 को सॉल्व किया जा सकता है क्योंकि दोनों नंबर्स 2 की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 2 से काटेंगे। देखिए 2 2 जा 4, ये 4 बचा, 2 2 जा 4, ये तो कट गया। अब यहाँ देखिए ये भी 2 से कटेगा, 2 1 जा 2, 3 में से 2 गया 1 बचा, 1 एंड 0 10, 2 5 जा 10 बचा 8, 2 4 जा 8। अब यहाँ पर हमें क्या मिला 154 अपॉन में 22। अब इन दोनों नंबर्स को भी सोल्व किया जा सकता है, ये दोनों नंबर्स भी 2 के टेबल में आते हैं तो इनको हम 2 से काटेंगे। देखिए 2 1 जा 2, ये 2 बचा, 2 1 जा 2। अब यहाँ देखिए 2 7 जा 14, 15 में से 14 गया 1 बचा, 1 एंड 4 14, 2 7 जा 14। यहाँ क्या मिल गया हमें 77 अपॉन में 11। अब ये दोनों नंबर्स 11 की टेबल में आते हैं तो इनको हम 11 से काटेंगे। देखिए 11 वन जा 11 और यहाँ देखिए 11 7 जा 77। तो जब हमने इसको सॉल्व किया तो रेडियस हमें कितनी मिल गई 7 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे r is equal to seven centimetre. तो ये जो फर्स्ट पार्ट था इस क्वेश्चन का जिसमें हमें रेडियस फाइंड करनी थी वो तो हमने सॉल्व कर लिया है। अब सेकंड पार्ट में हमें इस कोन का टीएसए यानी कि टोटल Surface एरिया फाइंड करना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे TSA of cone is equal to और टोटल Surface एरिया का फॉर्मूला लिखेंगे पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर, पाई की जगह 22 two upon seven into R यानी रेडियस कितनी है 7 ब्रैकेट में एल यानी स्लैंट हाइट कितनी दे रखी है? 14 प्लस का साइन आर यानी रेडियस 7 अब देखिए, यहाँ पर ये 7 से 7 कट जाएगा 7 वन जा 7 और 7 वन जा 7 ये 22 है, ये यहाँ पे लिखेंगे मल्टीप्लाई का साइन 14 प्लस 7 करेंगे तो आपको मिलेगा 21 तो यहाँ लिखेंगे 21 अब 22 को मल्टीप्लाई करेंगे 21 के साथ तो आपको मिलेगा 462 तो इस कोन का जो टोटल Surface Area हमें मिला है, वो है 462 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस थर्ड क्वेश्चन के दोनों पार्ट्स हमने सॉल्व कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे कहा गया है a conical tent is 10 metre high and the radius of its base is 24 metre. देखिए, ये कोन की शेप में ये एक टेंट है और इसकी हाइट हमें कितनी दी गई है? 10 मीटर। और इसका ये जो सर्कुलर बेस है, इसकी रेडियस हमें कितनी दी गई है? 24 मीटर। ये रेडियस 24 मीटर है। ठीक है? अब ये भी याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि ये जो टेंट होता है, टेंट में जो सर्कुलर बेस है, यहाँ पर तो कोई कपड़ा लगेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि ये हिस्सा खाली होता है। तो यहाँ पर जो कपड़ा लगता है वो मेन ये चारों साइड इस तरीके से होता है। तो इस तरह के केस में जब आपको ये टेंट बनाने की बात की गई है तो यहाँ पर अगर हमें ये पता करना हो कि कितना कपड़ा लगा, तो उसमें हम कर्व्ड Surface Area फाइंड करते हैं, जो कि हम इस क्वेश्चन में भी फाइंड करेंगे। तो find first part slant height of the tent. तो पहले तो हमें इसकी स्लैंट हाइट पता करनी है। एक पार्ट तो ये हुआ। Second part, cost of the canvas required to make the tent if the cost of 1 metre square canvas is rupees seventy. वो हमसे ये कह रहे हैं कि अगर 1 मीटर स्क्वायर कैनवस, कैनवस जो कि एक मोटा कपड़ा होता है जो टेंट बनाने में यूज किया जाता है, अगर 1 मीटर स्क्वायर कैनवस की कॉस्ट रुपीज सेवेंटी है तो इस टेंट को बनाने में जितना कैनवस यूज होगा उसकी टोटल कॉस्ट हमें बतानी है। तो हम क्या करेंगे, हम इसका कर्व Surface Area निकालेंगे, टोटल इसलिए नहीं निकालेंगे क्योंकि नीचे तो कपड़ा लगेगा नहीं, तो कर्व Surface Area निकालेंगे और उसे 70 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें टोटल कॉस्ट भी मिल जाएगी। तो पहले हम इसका फर्स्ट पार्ट सॉल्व करेंगे जिसमें हमें इसका स्लैंट हाइट पता करना है। तो इसके सॉल्यूशन में जो चीजें दी गई है पहले वो लिख लेते हैं। हाइट हमें दी गई है 10 सेंटीमीटर, तो h is equal to 10 centimetre, ये हाइट 10 है। और रेडियस कितना दिया गया है 24 सेंटीमीटर, ये भी यहाँ पर हमने लिख दिया। अब फर्स्ट पार्ट के हिसाब से पहले हम स्लैंट हाइट को फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे स्लैंट हाइट, जिसको हम डिनोट करते हैं अल्फाबेट एल से, is equal to under root के अंदर R square plus H square. ठीक है, अब हम यहाँ पर रेडियस की वैल्यू और हाइट की वैल्यू पुट कर देंगे, इसको सोल्व करेंगे तो हमें स्लैंट हाइट मिल जाएगी। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये रूट लगाएंगे, आर कितना है 24, तो 24 का स्क्वायर प्लस एच कितना है 10, 10 का स्क्वायर। अब 24 का स्क्वायर क्या होता है 576 प्लस का साइन, 10 का स्क्वायर क्या होता है 100, तो यहाँ लिखेंगे 100। अब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो रूट के अंदर हमें मिलेगा 676। अब 676 का स्क्वायर रूट कितना होता है? 26 मीटर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे 26 मीटर। ये 26 मीटर कैसे आए ये भी हम आपको बताएंगे। तो ये जो स्लैंट हाइट हमें पता करनी थी, ये स्लैंट हाइट हमें मिल गई है 26 मीटर। अब ये 676 का स्क्वायर रूट हमने कैसे फाइंड किया? अब इसको निकालने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तो ये कि आप 676 के प्राइम फैक्टर्स निकाल लीजिए, फिर जो जो पेयर बन रहे हैं उनको उसके हिसाब से बाहर निकाल लीजिए, हर पेयर में से एक डिजिट बाहर आ जाएगी, फिर उन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको 26 मिल जाएगा। और दूसरा तरीका ये है कि यहाँ पर आप इसको इस तरीके से लिख लीजिए। देखिए ये शॉर्टकट होता है स्क्वायर रूट फाइंड करने का किसी भी नंबर का। ये आप इसको इस तरीके से यहाँ पर लिख लीजिए 676, ठीक है। और यहाँ पर आप ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स कि नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी है, 3, जो कि ऑड है। 3 डिजिट्स है तो इसको हम कहेंगे नंबर ऑफ डिजिट्स ऑड है। तो पहली डिजिट को सिंगल रखिए और अगली दोनों डिजिट को ऐसे पेयर में लिख दीजिए, ठीक है। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो पहली डिजिट है 6, या तो इसको पूरा काटना है या फिर इसको मैक्सिमम काटना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है क्योंकि प्राइम फैक्टराइजेशन में कई बार टाइम ज़्यादा लग जाता है, तो इस मेथड को सीखेंगे तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। देखिए जो डिजिट यहाँ पर आएगी वही डिजिट यहाँ भी आएगी। अगर आप यहाँ 1 लिखते हैं तो यहाँ भी 1 आएगा, 1 1 जा 1। इसके बाद क्या होता है, 2 2 जा 4, इसके बाद 3 3 जा 9। अब 3 3 जा 9 हम नहीं कर सकते क्योंकि वो 6 से ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 2, यहाँ पर भी 2 आएगा। देखिए 2 2 जा 4, ये ऐसे किया। अब 6 में से 4 माइनस कीजिए, क्या बचता है 2। और ये जो पेयर है 76, इसको यहाँ पर लिख लीजिए। अब इस 2 और इस 2 को ऐड कर दीजिए, 2 प्लस 2 क्या होता है 4, यहाँ पर लिखिए 4। अब यहाँ तो 4 आ गया। अब इसके आगे कौन सी डिजिट आएगी? अब यहाँ पर कई बार बच्चे सोचते हैं कि हमें सारे डिजिट ट्राई करनी पड़ेगी, पहले 1 रखेंगे, फिर 2, फिर 3, फिर 4, फिर 5। आपको ऐसा करने की जरूरत नहीं है, इसकी एक ट्रिक होती है। यहाँ पर कौन सी डिजिट आएगी हमें कैसे पता चलेगा? यहाँ लास्ट में देखिए 6 है, ठीक है। 6 कब आता है? वो दो नंबर कौन से हैं जिनको खुद से ही मल्टीप्लाई करने पर 6 आ जाए। एक तो 4 4 जा 16 होता है जिसके एंड में 6 आता है, और एक 6 6 जा 36 होता है जिसके एंड में 6 आता है। यानी कि यहां पर या तो 4 आएगा या फिर 6 आएगा। अब हमें कैसे पता चलेगा क्या आएगा? देखिए अगर आप यहां पर 4 लिखते हैं तो ये बन जाएगा 44, यहां 4 है तो यहां भी 4 आएगा, यानी 44 4 जा। तो यहां पर चेक करके देख लीजिए, 44 इंटू 4 करेंगे तो 176। हमें 176 तो चाहिए नहीं, हमें तो 276 चाहिए। तो अगर हम यहां पर 6 लिखते हैं तो ये बन जाएगा 46, फिर यहां भी 6 आएगा क्योंकि यहां 6 आया तो यहां भी 6 आएगा, यानी 46 इंटू 6।
तो 46 सिक्स इंटू सिक्स करेंगे तो देखिए आपको क्या मिल रहा है 276 हमें भी तो यही चाहिए था। इसका मतलब यहाँ पर आएगा 6 ये बन गया 46 यहाँ 6 आया तो यहाँ पर भी 6 आएगा। 46 सिक्स जा 276 ये पूरा कट गया। तो देखिए, ये जो 26 है, ये स्क्वायर रूट है 676 का। तो इस तरीके से हमने 676 का स्क्वायर रूट फाइंड किया 26 मीटर, और यही स्लैंट हाइट है इस कोनिकल टेंट की। और अगर आप चाहें तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी ये स्क्वायर रूट फाइंड कर सकते हैं। अब सेकंड पार्ट में हमें यह बताना है कि इस टेंट को बनाने में जो कैनवस यूज होगा, जो कपड़ा यूज होगा, जिसकी कॉस्ट वन मीटर स्क्वायर कितनी है, सेवेंटी रुपीज, तो टोटल कितनी कॉस्ट आएगी। तो पहले हमें एरिया निकालना पड़ेगा, कर्व Surface area. क्यों? क्योंकि इसमें बेस तो लगेगा ही नहीं कपड़े में, सिर्फ ये वाली साइड्स का कपड़ा लगेगा। तो हम इस कोन का कर्व Surface area निकालकर उसको सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसके सेकंड पार्ट में देखिए हम क्या लिखेंगे, कैनवस रिक्वायर्ड। कैनवस कितना चाहिए, जितना कि इसका कर्व Surface area है, यानी कि पाई आर एल। कोन का जो कर्व Surface area होता है उसका फॉर्मूला होता है पाई आर एल, यानी pi into R into L. तो पाई की जगह यहां पर हम लिखेंगे twenty two upon seven multiply by R, यानी रेडियस कितना है 24 मीटर, जो कि हमें क्वेश्चन में दिया गया है, मल्टीप्लाई बाय एल यानी स्लैंट हाइट कितनी मिली 26। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहां पर आप क्या करेंगे, 22 into twenty four into twenty six करेंगे, इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 13728, अपॉन में ये 7 लिखेंगे मीटर स्क्वायर। तो ये जो कोनिकल टेंट है इसका कर्व Surface area हमें मिल गया है 13728 अपॉन 7 मीटर स्क्वायर। इसको अभी हम ऐसे ही रख देते हैं, ये हमें इसका एरिया मिल गया। ठीक है, अब cost of one metre square canvas कितना दिया गया है, रुपीज सेवेंटी। देखिए सिंपल सी चीज है, अगर एक टॉफी दस रुपए की है तो 50 टॉफी कितने रुपए की होगी, फिफ्टी इंटू टेन कर देंगे। बिल्कुल यही चीज हम यहां पे करेंगे। अगर एक मीटर स्क्वायर कैनवस की कॉस्ट रुपीज सेवेंटी है तो हमारे पास तो इतना एरिया है, तो इतने एरिया की कॉस्ट कैसे निकालेंगे, इस एरिया को सेवेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहां हम लिखेंगे cost of one three seven two eight upon seven metre square canvas is equal to, ये जो एरिया निकला था इसको लिखेंगे इंटू सेवेंटी कर देंगे। अब देखिए ये आपस में सॉल्व हो सकते हैं, दोनों सेवन से कटते हैं, सेवन और सेवेंटी, तो इनको सेवन से काटेंगे। देखिए सेवन वन जा सेवन और सेवन टेन जा सेवेंटी। अब one three seven two eight को मल्टीप्लाई कीजिए टेन से, तो आपको मिलेगा one three seven two eight zero. यानी कि इस कोनिकल टेंट में जो कैनवस लगेगा, इस टेंट को बनाने के लिए जो कपड़ा यूज होगा, जो कैनवस यूज होगा, उसकी जो टोटल कॉस्ट आएगी वो कॉस्ट आएगी rupees one lakh thirty seven thousand two hundred eighty.
क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे कहा गया है what length of tarpaulin three metre wide will be required to make conical tent of height 8 metre and base radius 6 metre. यानी कि टर्पलिन पहले तो समझिए टर्पलिन क्या होता है, ये एक मोटा सा कपड़ा होता है जो कि टेंट बनाने में काम आता है। तो हमें ये बताया गया कि एक टर्पलिन कपड़ा है जिसकी ब्रेड्थ हमें कितनी दी गई है, थ्री मीटर। देखिए थ्री मीटर वाइड यानी कि इसकी जो चौड़ाई है, ब्रेड्थ है, वो थ्री मीटर है और इसकी लेंथ हमें पता करनी है। हमें ऐसा टर्पलिन पता करना है जिसकी ब्रेड्थ इतनी है थ्री मीटर, तो ये कितनी लेंथ का होना चाहिए जिससे कि हम एक ऐसा टेंट बना सके जिसकी हाइट हो एट मीटर और जिसकी ये सर्कुलर बेस की रेडियस हो सिक्स मीटर। तो कितनी लेंथ वाला ये टर्पलिन होना चाहिए ये हमें बताना है, यानी इसकी लेंथ हमें फाइंड करनी है। उसके बाद हमसे कहा गया है assume that the extra length of material that will be required for stitching margins and wastage in cutting is approximately 20 centimetre. और हमसे ये भी कहा गया है कि जितना भी कपड़ा यहाँ पर हम लेंगे जो कि इस टेंट बनाने को, जितना भी टर्पलिन हम लेंगे जो कि इस टेंट बनाने को के लिए यूज होगा, उसमें हमें 20 सेंटीमीटर अलग से भी कपड़ा लेकर चलना है। क्यों? क्योंकि कुछ कपड़ा वेस्ट हो जाएगा स्टिचिंग के लिए या वेस्ट या फिर वैसे भी कटिंग वगैरह होती है तो उसमें वेस्ट हो जाता है। यानी कि यहाँ पर हमें 20 सेंटीमीटर टर्पलिन एक्स्ट्रा लेकर चलना है। और हमसे ये भी कहा गया है कि पाई की वैल्यू हमें यूज करनी है 3.14। अब जरा कुछ बातों को आप ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट्स कि सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि ये टर्पलिन होगा, हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि ये रेक्टेंगुलर शेप में है, ठीक है। अब इसी कपड़े से ये टेंट बनना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है कि जब ये टेंट बनेगा तो नीचे जो सर्कुलर बेस है यहाँ तो कपड़ा नहीं लगेगा, कपड़ा लगेगा इस तरीके से चारों तरफ, ठीक है। यानी कि ये कर्व Surface एरिया यहाँ पर हमें इसका पता करना है। ये जो टेंट बनने वाला है कोनिकल टेंट, इसका कर्व Surface एरिया जो होगा वही एरिया होगा इस टर्पलिन का, यानी कि ये जो कपड़ा यूज हो रहा है इसका एरिया और इसका कर्व Surface एरिया, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। तो इससे क्या होगा, इससे हमें ये पता चल जाएगा कि कितना कपड़ा यूज हो रहा है और उसके अंदर फिर हम 20 सेंटीमीटर और एक्स्ट्रा ऐड करेंगे, क्योंकि मान लीजिए कपड़ा तो ये इसमें यूज हो गया और ये टेंट बन गया, लेकिन उसमें 20 सेंटीमीटर हमें फिर एक्स्ट्रा ऐड भी करना होगा जो कि वेस्टेज में जाएगा। अगर आप पूरा एकदम मतलब नाप तोड़ कर पूरे टेंट के हिसाब से कपड़ा लाते हैं वो तो कम पड़ जाएगा, क्योंकि थोड़ी कटिंग होगी, थोड़ा वेस्ट होगा, तो उसमें हमें बाद में 20 सेंटीमीटर ऐड भी करना है। तो मेन पॉइंट यहाँ पर यह है कि इसका जो एरिया है, जो रेक्टेंगुलर शेप में ये जो टर्पलिन है, जो कपड़ा है, इसका एरिया और यहाँ पर ये जो curve surface area of conical tent है, इन दोनों को हम इक्वल रखेंगे, जिससे कि हमें इसकी लेंथ मिल जाएगी। और जब ये लेंथ मिल जाएगी तो उसके अंदर हम ये 20 सेंटीमीटर ऐड कर देंगे और हमें हमारा फाइनल आंसर मिल जाएगा।
अब यहाँ पर ये जो कॉनिकल टेंट है, इसकी स्लैंट हाइट हमें नहीं पता। तो सबसे पहले इसकी स्लैंट हाइट हम फाइंड करेंगे, जिसको हम डिनोट करते हैं एल से। एल यानी slant height is equal to under root में आर का स्क्वायर यानी रेडियस का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर यानी कि हाइट का स्क्वायर ठीक है? तो अंडर रूट में आर कितना है रेडियस छः सिक्स तो सिक्स का स्क्वायर प्लस हाइट कितनी है? एट एट का स्क्वायर रूट के अंदर सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर दोनों को ऐड करेंगे, हमें मिलेगा हंड्रेड और हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या होता है? टेन तो यहाँ पर जो स्लैंट हाइट हमें मिल गई है, ये स्लैंट हाइट इस कॉनिकल टेंट की वो है टेन मीटर हंड्रेड का स्क्वायर रूट आप प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के द्वारा भी निकाल सकते हैं। वैसे ये ईजी है, आप याद रख सकते हैं कि हंड्रेड का स्क्वायर रूट टेन मीटर होता है। इसको अगर आप लिखकर देखना चाहें तो हंड्रेड को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, ten into ten. Ten into ten hundred ही तो होता है, और ये पेयर बन गया टेन का और एक टेन बाहर आ गया तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या मिला? टेन मीटर। तो स्लैंट हाइट हमें मिल गई है टेन मीटर। तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले हम इस रेक्टेंगुलर टर्पोलिन का एरिया इक्वल रखेंगे इस कॉनिकल टेंट के कर्व Surface एरिया के, ठीक है? क्योंकि जितना कपड़ा यहाँ पर है उसी कपड़े से तो ये टेंट बन रहा है, तो दोनों का एरिया हम यहाँ पर सेम रखेंगे। Area of tarpaulin used in tent, यानी कि इस टेंट में कितना कपड़ा फाइनली यूज हुआ है, is equal to C S A of conical tent, और वही वो इक्वल होगा इस कॉनिकल टेंट के कर्व Surface एरिया के। याद रखिएगा कि इसमें अभी वो 20 सेंटीमीटर वाला कपड़ा ऐड नहीं है, इसमें सिर्फ वो कपड़ा ऐड हम शो कर रहे हैं यहाँ पर जो जिससे कि कपड़ा, जिससे कि ये टेंट यहाँ पर बन गया है। जो एक्स्ट्रा जो वेस्टेज वगैरह हुई थी वो बाद में ऐड की जाएगी। तो इसका area, area of tarpaulin used in tent is equal to इसका curve surface area C S A of conical tent, इनको हमने इक्वल रख दिया। अब ये जो टर्पोलिन है ये रेक्टेंगुलर शेप में है, तो रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकालते हैं? लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी कि एल इंटू बी, इसकी जगह हमने लिखा L into B is equal to C S A of cone क्या होता है? पाई आर एल, तो यहाँ लिखा पाई आर एल। अब इसकी लेंथ तो हमें फाइंड करनी है, तो एल यहाँ पर हम लिखेंगे मल्टीप्लाई का साइन, ब्रेड्थ कितनी दे रखी है? ब्रेड्थ हमें दे रखी है थ्री मीटर, तो ब्रेड्थ हम क्या लिखेंगे यहाँ पर थ्री इज इक्वल टू, अब देखिए यहाँ पर है पाई आर एल यानी pi into R into L, तो पाई की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दे रखी है थ्री पॉइंट वन फोर यूज करनी है, तो पाई की जगह three point one four into R यानी रेडियस कितना है सिक्स इंटू एल, ये स्लैंट हाइट कितनी मिली थी टेन, तो यहाँ पर ये टेन मिल गया। इसीलिए हमने ये स्लैंट हाइट फाइंड की थी क्योंकि यहाँ पर हमें इसकी जरूरत पड़ रही है। हमें लेंथ फाइंड करनी है, एल को यहीं पे रखेंगे, इज इक्वल टू का sign three point one four into six into ten यहीं पे रहेगा, ये थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाई में है तो यहाँ पर आकर ये डिवाइड में आ जाएगा।
अब देखिए स्टूडेंट्स, सिक्स और थ्री को आपस में सॉल्व किया जा सकता है, दोनों ही नंबर्स थ्री के टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों को थ्री से काटेंगे। देखिए थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स। अब यहाँ पर क्या बचा, three point one four into two into ten, इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा sixty two point eight metre, यानी कि जो लेंथ हमें मिल गई है वो है sixty two point eight metre. लेकिन अभी ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है, क्योंकि अभी इसमें हमें ट्वेंटी सेंटीमीटर और भी ऐड करना है, क्योंकि हमें वो फाइनल जो लेंथ है वो पता करनी है कि कितनी लेंथ का कपड़ा यूज हुआ था। ये यहाँ तक जो हमें मिला है ना, ये तो वो कपड़ा हम मान सकते हैं जिससे कि टेंट ये बन गया जो इसमें अब लगा हुआ है, लेकिन जो वेस्ट हुआ था वो तो ऐड ही नहीं हुआ, वो भी हमें इसमें लेंथ ऐड करनी होगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे length of tarpaulin required is equal to 62.8 metre plus 20 centimetre, यानी कि ये जो लेंथ है 62.8 मीटर, इसमें 20 सेंटीमीटर हम ऐड कर देंगे। अब ये दोनों यूनिट्स तो अलग अलग है, तो पहले इनको सेम बनाते हैं। तो 62.8 मीटर यहीं पर प्लस का साइन। अब हम इस 20 सेंटीमीटर को चेंज कर देते हैं मीटर में, तो 20 को डिवाइड करेंगे 100 से, अब ये भी मीटर में कन्वर्ट हो गया। अब देखिए स्टूडेंट्स, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी। अब हमें क्या मिला, टू अपॉन टेन। अब नीचे से जीरो हटाएँगे तो डेसिमल एक डिजिट लेफ्ट की तरफ यानी यहाँ आ जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा, जीरो पॉइंट टू मीटर। तो यहाँ पर हम लिखेंगे sixty two point eight metre plus zero point two metre. इन दोनों को अगर आप ऐड करते हैं तो आपको मिलता है सिक्सटी थ्री मीटर। तो जो फाइनल जो हमें लेंथ मिल गई है इस टर्पोलिन की जो कि यूज की गई वो है sixty three metre. Question number six में हमसे कहा गया है the slant height and base diameter of a conical tomb are 25 metre and 14 metre respectively. यानी कि कोनिकल शेप में एक टूम है, जैसे मकबरा होता है, ये कोनिकल शेप में है, ठीक है। और इसमें हमें क्या दिया गया है कि इसकी जो स्लैंट हाइट है वो है 25 मीटर और इसका जो सर्कुलर बेस है इसका जो डायमीटर हमें दिया गया है वो दिया गया है 14 metre. Find the cost of whitewashing its curved surface at the rate of rupees 210 per 100 metre square. और हमें इसकी वाइट वॉशिंग की कॉस्ट पता करनी है अगर इसके कर्व Surface एरिया को वाइट वॉश किया जाता है, यानी चारों तरफ से तो वाइट वॉश किया जा रहा है, कर्व Surface एरिया का मतलब है कि जो सर्कुलर बेस है यहाँ वाइट वॉश नहीं होगा, सिर्फ इतने एरिया में वाइट वॉश होगा। तो अगर इसके कर्व Surface एरिया को वाइट वॉश किया जाता है तो उसकी कितनी कॉस्ट आएगी वो हमें बताना है। अगर, अगर पर 100 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट रुपीज 210 है तो तब कर्व Surface एरिया को व्हाइट वॉश करने की कॉस्ट कितनी आएगी ये अब हम बताएँगे।
तो इसमें जो सबसे पहला काम होगा वो होगा कि हमें इसका कर्व Surface Area find करना होगा। जैसे ही हमें कर्व Surface Area मिल जाएगा उसके बाद हम इसकी व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट बड़ी आसानी से निकाल लेंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे एल यानी slant height is equal to 25 metre, diameter कितना है 14 मीटर, ये दिया गया था डायमीटर 14 है, तो रेडियस डायमीटर की हाफ होती है। 14 को 2 से डिवाइड करेंगे, 2 वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, तो आपको कितनी यहाँ पर रेडियस मिल गई 7 मीटर। अब एल यानी स्लैंट हाइट है 25 मीटर और रेडियस है 7 मीटर। अब हम इसका सी एस ए, अब हम इसका कर्व Surface Area find करेंगे। C S A of conical tomb is equal to pi R L, क्योंकि, अ, कोन का जो, अ, सी एस ए होता है, कर्व Surface Area होता है, उसका फॉर्मूला होता है पाई आर एल। तो पाई यानी twenty two upon seven into radius कितनी हुई 7 इंटू जो स्लैंट हाइट है एल वो कितनी है 25, ठीक है। अब देखिए स्टूडेंट 7 से 7 कट जाएगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन। अब क्या बचा twenty two into twenty five, twenty two और 25 को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 550। तो यहाँ पर जो, अ, C S A curve surface area हमें मिल गया इस कॉनिकल टूम का, वो है 550 मीटर स्क्वायर। अब हमें इसकी व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट पता करनी है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे जैसा कि क्वेश्चन में हमें दिया गया है, cost of white washing पर 100 मीटर स्क्वायर is equal to rupees 210, यानी कि पर 100 मीटर स्क्वायर की व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट है रुपीज 210। तो पहले हम पता करते हैं कि 1 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट कितनी होगी। Cost of white washing 1 metre square is equal to, ये जो 100 यहाँ पर है यहाँ पर नीचे आ जाएगा, ये यहाँ से 100 नीचे आएगा डिवाइड में, यानी कि 1 मीटर स्क्वायर की व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट कितनी है रुपीज 210 अपॉन में 100। अब ये इंपॉर्टेंट चीज थी, अगर आपको एक चॉकलेट की कीमत पता चल जाए कि 10 रुपए है तो 5 चॉकलेट की क्या कीमत होगी, टेन इंटू फाइव। देखिए एक चॉकलेट 10 रुपए की तो 5 हुई टेन इंटू फाइव की। अगर 1 मीटर स्क्वायर व्हाइट वॉशिंग की कॉस्ट इतनी है तो हमारा एरिया तो इतना है, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसके साथ, तो इससे हमें क्या पता चलेगा, टोटल कॉस्ट पता चल जाएगी, ठीक है। Cost of white washing 550 metre square is equal to 210 upon 100 into 550, यानी एक मीटर स्क्वायर की व्हाइट वॉशिंग की जो कॉस्ट है उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए इस टोटल एरिया से जो कि आपको मल-, अ, व्हाइट वॉश करवाना है। आप देखिए क्या होगा, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी। अब क्या बचा, 21 मल्टीप्लाई बाय 55। अब 21 और 55 को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 1155, यानी कि इस कोनिकल टूम के कर्व Surface Area को अगर आप व्हाइट वॉश कराते हैं तो आपको टोटल कॉस्ट पड़ेगी रुपीज 1155।
क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे कहा गया है a joker's cap is in the form of a right circular cone of base radius 7 centimetre and height 24 centimetre. यानी कि जोकर कैप है, जोकर जैसी कैप पहनता है, वो एक कोनिकल शेप की कैप है, ठीक है, इस तरीके की। तो ये कोनिकल शेप हो गई जिसमें नीचे सर्कुलर बेस है। इसका रेडियस हमें दिया गया है सेवन सेंटीमीटर और इसकी हाइट हमें दी गई है 24 सेंटीमीटर। उसके बाद हमसे कहा गया है find the area of the sheet required to make ten such caps. यानी कि अगर हमें इस तरीके की टेन कैप्स बनानी हो तो उसमें कितना एरिया ऑफ the sheet लगेगा, यानी कितना शीट यूज होगा, वो हमें यहाँ पर बताना है। तो याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि सबसे पहले तो हम ये फाइंड करेंगे कि इस तरह की एक कैप बनाने में कितना शीट यूज होगा और उसके बाद जितना भी हमारा ये एरिया आएगा एक कैप को बनाने में हम उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितना एरिया ऑफ शीट इस तरह की टेन कैप्स को बनाने में यूज होगा। और एक कैप का एरिया आप कैसे निकालेंगे, सी एस ए यानी कर्व Surface एरिया या टोटल Surface एरिया। तो इस तरह की जो कैप बनती है इसमें जो नीचे वाला सर्कुलर पार्ट है, यहाँ पर तो शीट लगेगी नहीं, ये तो खाली होगा, तो इसमें कर्व Surface एरिया ही निकलेगा। और कर्व Surface एरिया जब हम निकाल लेंगे कोन का तो हमें ये पता चल जाएगा कि एक कैप के लिए कितना एरिया ऑफ शीट यूज हो रहा है, फिर उसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। और इसका सी एस ए निकालने के लिए पहले हमें इसकी स्लैंट हाइट पता करनी पड़ेगी, क्योंकि कोन के सी एस ए में यानी कर्व Surface एरिया के फॉर्मूले में स्लैंट हाइट का यूज होता है। तो पहले तो इसके सॉल्यूशन में जो जो दिया गया उसको यूज कर लेते हैं। आर यानी रेडियस सेवन सेंटीमीटर दी गई है हमें, एच यानी हाइट 24 सेंटीमीटर ये भी दिया गया है। स्लैंट हाइट निकालने का फॉर्मूला हमने कई बार आपको बताया हुआ है, रूट के अंदर रेडियस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर, रेडियस यानी सेवन का स्क्वायर प्लस हाइट यानी 24 का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर 49 यहाँ पर लिखेंगे, प्लस का साइन 24 का स्क्वायर 576। अब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो रूट में हमें मिल जाएगा 625। अब हम 625 का स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे जो हमें मिलेगा 25 सेंटीमीटर। ये 625 का स्क्वायर रूट हमें कैसे मिला ये भी हम आपको समझाएंगे। तो स्लैंट हाइट जो इसकी हमें मिल गई है वो है 25 सेंटीमीटर। अब अगर आप 625 का स्क्वायर रूट फाइंड करना चाहते हैं तो एक मेथड तो ये है कि आप इसके प्राइम फैक्टर्स निकाल लीजिए, फिर जो जो पेयर बन रहे हैं उसमें से एक एक डिजिट बाहर ले आइए, उनको मल्टीप्लाई कीजिए, तब भी आपको यही आंसर मिलेगा। दूसरा तरीका जो पहले भी हम इसी एक्सरसाइज में आपको सिखा चुके हैं, ये थोड़ा सा टाइम कम लेता है, जल्दी इससे स्क्वायर रूट निकल आता है। 625 को यहाँ लिखिए और इसमें देखिए कितने डिजिट्स है, थ्री डिजिट्स है, यानी कि नंबर ऑफ डिजिट्स ओड हैं। तो इस केस में हम क्या करते हैं, पहले डिजिट को तो अकेला रखिए, उसके अगले दोनों डिजिट का पेयर बना लीजिए। अब जो डिजिट यहाँ आएगी वही डिजिट यहाँ आएगी। यहाँ पर सिक्स है, अब इसको ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ वन आता है तो यहाँ भी वन, वन वन जा वन, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन। अब थ्री थ्री जा नाइन हम नहीं कर सकते क्योंकि वो सिक्स से ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पर टू लिखिए, यहाँ पर भी टू लिखिए, टू टू जा फोर, यहाँ पर फोर लिखा, सिक्स में से फोर माइनस करेंगे क्या बचेगा? टू। ये जो अगला पेयर है ट्वेंटी फाइव का, इसको यहाँ पर आगे लिख दीजिए, ठीक है। अब टू और टू को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या मिलेगा? फोर, ठीक है। अब यहाँ पर जो डिजिट आप लगाएँगे वही डिजिट यहाँ भी आएगी। अब इसके लिए कई बार बच्चे ये सोचते हैं कि हम यहाँ पर कौन सी डिजिट लगाए कैसे पता चलेगा, तो उसकी ट्रिक पहले भी इसी वीडियो में हमने आपको समझा रखी है कि यहाँ पर लास्ट में देखिए फाइव है, तो कोई दो ऐसे डिजिट सोचिए जिनको खुद को मल्टीप्लाई करने पर फाइव आए। फाइव और फाइव को अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी फाइव आता है, जिसके एंड में फाइव होता है। यानी कि सिर्फ फाइव ही एक ऐसी डिजिट है जिसको खुद से मल्टीप्लाई करने पर यह फाइव हमें मिल सकता है। तो यहाँ पर फाइव आएगा और यहाँ पर भी फाइव लिखेंगे। अब क्या मिला? फोर्टी फाइव इंटू फाइव, तो इस फोर्टी फाइव को आप फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा टू ट्वेंटी फाइव। देखिए सारा कट गया ये, तो ये जो ट्वेंटी फाइव मिला ये सिक्स ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट है, तो सिक्स ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट आ गया ट्वेंटी फाइव, जो कि स्लैंट हाइट है इस कोनिकल जोकर कैप की। और अगर आप चाहें तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज करके भी आप ये स्क्वायर रूट फाइंड कर सकते हैं, तब भी यही आंसर आएगा। अब हम फाइंड करेंगे सी एस ए यानी कि curve surface area of one cap is equal to, इसका फॉर्मूला होता है पाई आर एल, ठीक है। वन कैप, और ये कैप किस शेप में है? कोन की शेप में है, तो कोन का ही तो फॉर्मूला लगेगा। सी एस ए ऑफ कोन का ये फॉर्मूला है। तो पाई की value twenty two upon seven into R यानी radius seven into slant height L जो अभी पच्चीस मिली थी, ट्वेंटी फाइव यहाँ लिखा, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, ध्यान से देखिए, सेवन से सेवन कट जाएगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, क्या बचा? Twenty two into twenty five. इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा फाइव हंड्रेड फिफ्टी। तो यहाँ पर आप लिखेंगे फाइव हंड्रेड फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ऐसी अगर एक कैप का एरिया आप निकालते हैं तो वो है फाइव फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इस तरह की कितनी कैप्स हम बनाने जा रहे हैं? दस कैप्स, टेन कैप्स। तो अब हम टेन कैप्स का एरिया बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। C S A of ten caps is equal to five fifty into ten, तो इससे आपको मिलेगा five thousand five hundred centimetre square. यानी इस तरह की अगर आप टेन कैप्स बनाते हैं तो इतना एरिया ऑफ शीट आपको यूज करना होगा। तो यहाँ पर जो शीट रिक्वायर्ड था, जो हमें पता करना था कि कितनी शीट यहाँ पर यूज होने वाली है, तो वो दस कैप के लिए, टेन कैप्स के लिए वो हमें आंसर मिल गया है five thousand five hundred centimetre square. Question number eight में हमसे कहा गया है, a bus stop is barricaded from the remaining part of the road by using 50 hollow cones made of recycled cardboard. यानी कि रिसाइकल्ड कार्डबोर्ड का यूज करके 50 होलो कोन्स बनाए गए और उनका यूज किया गया एक बस स्टॉप की बैरिकेडिंग के लिए। देखिए, आपने कई बार देखा होगा सड़क पर इस तरीके के कोन शेप में ये कोन्स रख दिए जाते हैं आ, किसी जगह को ब्लॉक करने के लिए, ताकि अगर कहीं पर कोई काम चल रहा होता है तो वहां पर इस तरह के कोन रख दिए जाते हैं ताकि वो जगह बंद हो जाए और दूसरी तरफ से ट्रैफिक जाए। तो इस तरीके से एक बस स्टॉप के आसपास इस तरह के 50 होलो कोन्स रखे गए हैं।
होलो कोन्स का मतलब कि अंदर से खोखले हैं। Each cone has a base diameter of 40 centimetre and height 1 metre. और ये जो कोन रखे गए हैं, इनमें से हर एक कोन का, ये जो सर्कुलर बेस का जो डायमीटर दिया गया है, ये डायमीटर है 40 सेंटीमीटर और इनकी जो हाइट है वो है वन मीटर। अब ये मीटर में है, ये सेंटीमीटर में है, तो हम इस सेंटीमीटर को भी पहले मीटर में कन्वर्ट कर देंगे जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। उसके बाद हमसे कहा गया है if the outer side of each of the cones is to be painted and the cost of painting is rupees twelve per metre square, what will be the cost of painting all these cones. और यहाँ पर हमसे ये कहा गया है कि इन सभी कोन्स को अगर बाहर से पेंट किया जाए तो देखिए ऑब्वियस सी बात है पेंटिंग जो होगी वो इस तरीके से होगी चारों तरफ। ये जो सर्कुलर बेस है यहाँ तो पेंट होगा नहीं, ठीक है। तो इसको अगर सभी को 50 के 50 कोन्स को अगर ये पेंट किया जाए तो टोटल कितनी कॉस्ट आएगी अगर पर मीटर स्क्वायर पेंटिंग के कॉस्ट रुपीज ट्वेल्व है तो। और उसके बाद हमें दो चीजें और दी गई हैं, एक तो ये कि जो पाई हमें यूज करना है उसकी वैल्यू हम यूज करेंगे 3.14, और अगर कहीं इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए रूट में 1.04 आता है तो उसकी वैल्यू हम यूज करेंगे 1.02, क्योंकि 1.04 का जो स्क्वायर रूट होता है वो 1.02 होता है, यहाँ पर हमें ये दिया गया है। तो कुछ चीजों को यहाँ पर आप ध्यान से समझ लीजिएगा स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले कि सबसे पहले हम एक कोन का कर्व Surface Area निकालेंगे, क्योंकि हर कोन का सिर्फ कर्व Surface Area ही पेंट होगा। अब एक कोन का हमें जब कर्व Surface Area मिल जाएगा तो उसे हम 50 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें ये पता चल जाएगा कि 50 कोन्स का टोटल कितना एरिया है जो कि पेंट होना है। 50 कोन्स का जो एरिया हमें मिल जाएगा उसको फिर हम 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें टोटल कॉस्ट पता चल जाएगी। तो इसके सॉल्यूशन में हम लिखेंगे आर यानी radius is equal to D upon two, क्योंकि रेडियस डायमीटर का हाफ होता है। डायमीटर कितना है 40 सेंटीमीटर, 40 का हाफ करेंगे 2 से डिवाइड हो जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ये जीरो यहाँ पर आएगी यानी कि 20 सेंटीमीटर। तो ये जो रेडियस है 20 सेंटीमीटर, इसको हम कन्वर्ट कर देंगे मीटर में। इसके लिए हम 20 को डिवाइड करेंगे 100 से और यहाँ लिखेंगे मीटर, जीरो से जीरो कट जाएगी। अब नीचे से जीरो हटाएँगे तो डेसिमल यहाँ से एक डिजिट लेफ्ट की तरफ आ जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा 0.2 मीटर। तो रेडियस जो हमें मिल गई है वो है 0.2 मीटर और हाइट कितनी है 1 मीटर। अब ये दोनों ही मीटर में है। अब सबसे पहले हम स्लैंट हाइट पता करते हैं, ये वाली स्लैंट हाइट। तो स्लैंट हाइट निकालने का फॉर्मूला होता है under root R square plus H square. अब ये अंडर रूट में रेडियस कितनी है 0.2, तो 0.2 का स्क्वायर प्लस एच यानी कि हाइट कितनी है 1, 1 का स्क्वायर। अब 0.2 के स्क्वायर का मतलब होता है 0.2 इंटू 0.2, ये जब आप करेंगे तो आपको मिलेगा 0.04। रूट में आप लिखेंगे 0.04 प्लस 1 का स्क्वायर क्या होता है 1 ही होता है।
अब वन और 0.04 को जब आप ऐड करेंगे तो इनको ऐड करके आएगा 1.04 तो रूट में हमें मिल गया 1.04 और 1.04 का जो स्क्वायर रूट होता है वो यहाँ पर क्वेश्चन में ही हमें दिया गया है, वो होता है 1.02 तो अंडर रूट 1.04 की जगह हम लिखेंगे 1.02 मीटर। तो ये जो L यानी कि जो स्लैंट हाइट है इस कोन की, वो हमें मिल गई है 1.02 मीटर। अब हम लिखेंगे सी एस ए यानी कि curve surface area of one cone is equal to pi R L यानी कि अब हम ऐसे एक कोन का सी एस ए यहाँ पर फाइंड कर रहे हैं। पाई की जगह क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि 3.14 यूज करना है, तो पाई की जगह 3.14 इंटू are यानी कि रेडियस कितनी यहाँ पर मिली थी 0.2 मीटर, तो आर की जगह 0.2 इंटू एल यानी कि स्लैंट हाइट हमें मिला 1.02, तो एल की जगह 1.02। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 0.64056 मीटर स्क्वायर, यानी कि ऐसे एक कोन का जो सी एस ए है वो हमें मिल गया है 0.64056 मीटर स्क्वायर। अब एक कोन का सीएसए तो हमें मिल गया, अब हम ऐसे 50 कोन्स का सीएसए फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सीएसए यानी कि curve surface area of 50 cones is equal to, और ये जो एक कोन का सीएसए था इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 50 के साथ, तो आपको मिलेगा 32.028 मीटर स्क्वायर। तो 50 कोन्स का कर्व सरफेस एरिया हमें मिल गया है 32.028 मीटर स्क्वायर। अब जैसा कि हमने इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग में आपको बताया था कि यहाँ पर जो पेंट होगा वो ये कर्व सरफेस एरिया में होगा, ये जो सर्कुलर बेस है यहाँ पर तो पेंट होगा नहीं, तो हमें ये सीएसए चाहिए था 50 कोन्स का, वो यहाँ पर हमें मिल चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे cost of painting per metre square is equal to rupees twelve. Question में हमें दिया गया है कि पर मीटर स्क्वायर यानी कि वन मीटर स्क्वायर की पेंटिंग की कॉस्ट है रुपीज ट्वेल्व। अब अगर पर मीटर स्क्वायर पेंटिंग की कॉस्ट रुपीज ट्वेल्व है तो हमारा एरिया तो इतना है, तो इतने एरिया की पेंटिंग की कॉस्ट हम कैसे निकालेंगे, इस एरिया को मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व के साथ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे cost of painting 32.028 metre square is equal to, ये जो एरिया है टोटल 50 कोन्स का कर्व सरफेस एरिया 32.028, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 12 के साथ, तो आपको ये नंबर मिलेगा 384.336। तो या तो आप चाहे तो यहाँ पर आंसर छोड़ सकते हैं, या अगर आप चाहे कि डेसिमल के बाद दो प्लेस तक ही रखना है तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं रुपीज थ्री एटी फोर पॉइंट, ये थ्री एज इट इज. अब ये वाली डिजिट को देखिए हम कैसे चेंज करते हैं, इसके आगे जो डिजिट है ये अगर फाइव या फाइव से बड़ी है तो इसको आप हटा सकते हैं और इससे पिछली डिजिट को एक नंबर बढ़ा दीजिए। और ये कब काम करती है, ये, ये वाली जो ट्रिक है, अगर ये वाली डिजिट फाइव या फाइव से बड़ी है तो, तो इसको हमने हटा दिया, ये फाइव से बड़ी डिजिट है तो ये डिजिट एक नंबर बढ़ जाएगी तो ये बन जाएगी फोर। तो हमें क्या मिला? रुपीज 384.34। यानी कि अगर आपको ऐसे 50 कोन्स को पेंट करना है तो उसके लिए आपकी जो टोटल कॉस्ट होगी वो होगी rupees 384.34। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.